सीएससी की ओर से बैंक bc sakhi yojana चलाई जा रही है, जिसके तहत दोस्तों ऐसी महिलाओं को लैपटॉप, Printer और फिंगरप्रिंट डिवाइस फ्री में दी जा रही है। क्या है योजना दोस्तों और किस प्रकार से ये लैपटॉप, Printer और फिंगरप्रिंट डिवाइस मिल रही है, पूरी जानकारी को दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हम कवर करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से आग्रह करना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल न्यू update online को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंड आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही इंपॉर्टेंट और प्रैक्टिकल वीडियो हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम चलेंगे वो ऑफिशियल न्यूज़ की ओर जो त्यागी सर के ट्विटर अकाउंट के माध्यम से आई है, और साथ ही जानेंगे क्या है योजना दोस्तों बैंक bc sakhi yojana, जिसके माध्यम से ऐसी महिलाओं को Printer, लैपटॉप और फिंगरप्रिंट डिवाइस दी जा रही है। साथ ही ये भी जानेंगे कि किस प्रकार से इस प्रकार की महिलाएँ लैपटॉप, Printer और फिंगरप्रिंट डिवाइस प्राप्त कर पाएँगी। ये सारी जानकारी आप वीडियो के अंत में जान जाएँगे। तो चलिए अब हम चलते हैं वो ऑफिशियल न्यूज़ की ओर, जिसमें लैपटॉप, Printer और फिंगरप्रिंट डिवाइस दी जा रही है। तो ये रहा दोस्तों त्यागी सर का ट्विटर अकाउंट, जिसके माध्यम से ये न्यूज़ हम रीड करेंगे और जानेंगे कि किस प्रकार की ये योजना है। जैसा कि दोस्तों आप भी वॉच एंड रीड कर पा रहे होंगे, राष्ट्रीय आजीविका मिशन महिलाओं को रोजगार से जोड़ने का प्रशिक्षण दिया जा रहा था। इसी के तहत ऐसी महिलाओं को लैपटॉप, Printer और फिंगरप्रिंट डिवाइस दी गई है। ये न्यूज़ दोस्तों बाराबंकी की है, जिसमें सत्रह बैंक सखियों को मिला लैपटॉप। इसके तहत सीएससी और राष्ट्रीय आजीविका मिशन के सहयोग से गांव की महिलाओं को रोजगार से जोड़ने का काम जिले में किया जा रहा है। अभी तक सीएससी और राष्ट्रीय आजीविका मिशन के द्वारा बहुत सी ऐसी योजनाओं का संचालन किया जा रहा है जिससे महिलाओं की आय बढ़ाई जा सके। इसी क्रम में सूरजगंज ब्लॉक की सत्रह महिलाओं को गांव में सीएससी और bc sakhi yojana के संचालन के लिए एक लैपटॉप, Printer और थंब डिवाइस प्रदान कर सीएससी कॉमन सर्विस सेंटर को लेकर एक दिवसीय कार्यशाला की गई थी, जिसमें स्वयं सहायता समूह की सत्रह महिलाओं ने प्रशिक्षण प्राप्त किया। ये महिलाएँ ग्रामीण स्तर पर लोगों को बैंकिंग, फाइनेंस एवं इंश्योरेंस जैसी सुविधाएँ अब आसानी से दिला पाएँगी। भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत संचालित common service centre CSC e governance service India limited के द्वारा लोगों को रोजगार से जोड़ने का कार्य किया जा रहा है, जिससे सरकारी सेवा लोगों को उनके गांव में ही आसानी से मिल पाएगी। महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास भी किया जा रहा है। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, सत्रह बैंक बीसी को लैपटॉप, Printer और फिंगरप्रिंट डिवाइस दी गई है। अब हम आगे बात करेंगे दोस्तों कि किस प्रकार से बैंक bc sakhi जो हैं उन्हें इस प्रकार की योजना में शामिल होने के लिए क्या करना होगा। सबसे पहले तो दोस्तों ऐसी महिलाओं के पास बैंक बीसी होना चाहिए। साथ ही उनकी जो सीएससी आईडी हो वो एसएचजी ग्रुप से या फिर राष्ट्रीय आजीविका मिशन के तहत उनकी सीएससी आईडी मिली हो। आगे का कैटेगरिया जो होगा दोस्तों वो ये होगा कि वो डीजी पे के माध्यम से अच्छा ट्रांजेक्शन कर रही हों, तभी इस प्रकार की योजनाओं में वो शामिल हो सकती हैं। आशा करूंगा इस प्रकार की योजनाएं और भी ज़िले में संचालित होंगी। इसके लिए जो रिक्वायरमेंट है वो तो आपको पता चल ही चुका होगा कि एसएचजी ग्रुप से या फिर राष्ट्रीय आजीविका मिशन के तहत इन्हें सी एस सी I D मिला हो। साथ ही अगर इनके पास बैंक बीसी हो तो अच्छी बात है, वरना डीजी पे में ये पैसे का लेन देन कर रही हो। जिन महिलाओं का अच्छा ट्रांजेक्शन होगा उसी के माध्यम से इस प्रकार की योजनाओं में सिलेक्शन किया जाएगा। सारी बातें आपके समझ में आ चुकी होंगी कि किस प्रकार से इस प्रकार की योजनाओं में सम्मिलित हो सकते हैं। वीडियो कैसा लगा अपनी बहुमूल्य कमेंट जरूर दें और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.